तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Target Semester में। मैं हूं अमृत राय और आज हम बात करने वाले हैं कॉस्ट अकाउंटिंग फर्स्ट के एमसीक्यूज के बारे में। कॉस्ट अकाउंटिंग फर्स्ट का कुछ एमसीक्यू ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, आपने देखा भी होगा, लेकिन आज के इस लेक्चर में हम थोड़े से आगे के कंसेप्ट्स के से रिलेटेड जो एमसीक्यूज हैं आपके, वो हम आज जानेंगे। तो देखते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन है कॉस्ट अकाउंटिंग वाज ओरिजिनेटेड, यानी लागत लेखांकन की उत्पत्ति हुई। लागत लेखांकन की उत्पत्ति क्यों हुई, कॉस्ट अकाउंटिंग का ओरिजिनेशन क्यों हुआ? तो उसके पीछे रीजन था ये कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग में काफी सारी कमियां थी। There were so many deficiencies in the financial accounting and that to overcome this deficiency the cost accounting emerged. यानी कॉस्ट अकाउंटिंग इमर्ज हुआ इन फाइनेंशियल अकाउंटिंग की कमियों को, डेफिशिएंसीज को खत्म करने के लिए। इसका ऑप्शन हो जाएगा A, that is to meet the deficiencies of financial accounting, यानी फाइनेंशियल अकाउंटिंग के जो भी कमियां थी, उनकी जो भी डेफिशिएंसीज थी, उनको खत्म करने के लिए कॉस्ट अकाउंटिंग का ओरिजिनेशन होता है। हिंदी में लागत लेखांकन की उत्पत्ति हुई वित्तीय लेखांकन की कमियों को पूरा करने के लिए। जो वित्तीय लेखांकन की कमियां थी उनको पूरा करने के लिए ही लागत लेखांकन की उत्पत्ति हुई थी। चलिए आगे बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। कॉस्ट अकाउंटिंग इज यूज्ड, यानी लागत लेखांकन का उपयोग किया जाता है बाय बिग प्रोड्यूसर्स, यानी जो बड़े तबके के प्रोड्यूसर्स होते हैं, जो बड़े तबके के उत्पादक होते हैं, या फिर by small producers, by marginal producers, या by big and small producers. तो वैसे तो लॉजिकली देखा जाए तो कॉस्ट अकाउंटिंग का यूज बड़े प्रोड्यूसर्स ही करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। प्रोडक्शन चाहे छोटा हो या बड़ा हो, कॉस्ट अकाउंटिंग सभी जगह अप्लीकेबल होती है। लेकिन कॉस्ट अकाउंटिंग का जो मेजर यूज होता है वो बिग प्रोड्यूसर्स के द्वारा ही होता है। इसका ऑप्शन दोनों सही है, बिग एंड स्मॉल प्रोड्यूसर, लेकिन मैक्सिमम केसेस में कॉस्ट अकाउंटिंग का को इंस्टॉल करना, कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करना काफी कॉस्टली मैटर होता है, काफी इसमें खर्च आता है, और इस खर्च को सारी कंपनियां, छोटे-छोटे प्रोड्यूसर्स नहीं कर पाते हैं। इसीलिए हमको बड़े प्रोड्यूसर्स की आवश्यकता पड़ती है। मतलब कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम को यूज करने के लिए बड़े प्रोड्यूसर्स ही होते हैं मेनली। लेकिन ऐसा नहीं है कि बड़े केवल बड़े प्रोड्यूसर्स ही करते हैं, छोटे प्रोड्यूसर्स भी करते हैं, लेकिन छोटी स्केल पे करते हैं। तो cost accounting is used by big and small producers, यानी लागत लेखांकन का उपयोग बड़े और छोटे दोनों ही प्रकार के निर्माताओं के द्वारा किया जाता है। चलिए आगे बात करते हैं question number third, cost accounting is based on. Cost accounting यानी लागत लेखांकन किस पर आधारित होता है? तो cost accounting double entry system पे बेस्ड होता है। किस पे बेस्ड होता है दोस्तों? कॉस्ट अकाउंटिंग हमेशा डबल एंट्री सिस्टम पे बेस्ड होता है। हिंदी में लागत लेखांकन दोहरा प्रविष्टि प्रणाली पे बेस्ड होता है। लागत लेखांकन दोहरा प्रविष्टि प्रणाली पर आधारित होता है।
आगे बात करते हैं question number four, cost accounting system is suitable, यानी लागत लेखांकन प्रणाली किसके लिए उपयुक्त होती है? <clears throat> For trading concerns, <clears throat> for business concerns, for manufacturing businesses. तो हमने आपको बताया था कि मोस्टली जो कॉस्ट अकाउंटिंग का यूज होता है वो मैन्युफैक्चरिंग बिजनेसेस ही करते हैं, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग बिजनेसेस को अपने प्रोडक्ट का कॉस्ट निकालना होता है और उस कॉस्ट में मार्जिन को ऐड करके और प्रॉफिट, मतलब मार्जिन को ऐड करके उनको सेल करना होता है, मार्जिन यानी प्रॉफिट को ऐड करके। तो नॉर्मली कॉस्ट अकाउंटिंग तो मैन्युफैक्चरिंग बिजनेसेस ही यूज करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। कॉस्ट अकाउंटिंग को एक सर्विस इंडस्ट्री भी यूज कर सकती है, ठीक है, जो सर्विसेज प्रोड्यूस करती है, लेकिन मोस्टली जो प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चरिंग बिजनेसेस होते हैं वही यूज करते हैं। चलिए, लागत लेखांकन प्रणाली उपयुक्त है विनिर्माण व्यवसाय के लिए, यानी जो व्यवसाय विनिर्माण में उद्योग है, जो व्यवसाय अलग-अलग प्रकार की वस्तुओं का निर्माण करते हैं। चलिए आगे बात करते हैं question number five, cost accounting is, लागत लेखांकन क्या है? पार्ट ऑफ फाइनेंशियल अकाउंटिंग यानी वित्तीय लेखांकन का भाग है, पार्ट ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटिंग यानी प्रबंधन लेखांकन का भाग है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कॉस्ट अकाउंटिंग फाइनेंशियल अकाउंटिंग का पार्ट होता है। हमने आपको बताया था पहले फाइनेंशियल अकाउंटिंग में ही कॉस्ट अकाउंटिंग पढ़ा जाता था, कॉस्ट अकाउंटिंग का एक हिस्सा होता था, लेकिन आज जैसे जैसे वक्त बदल रहा है तो वक्त के हिसाब से बिजनेसेस की नीड बदल रही है और उन नीड्स को फुलफिल करने के लिए, फाइनेंशियल अकाउंटिंग की कमियों को पूरा करने के लिए कॉस्ट अकाउंटिंग को फाइनेंशियल अकाउंटिंग से अलग किया गया और एक सेपरेट ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग बनाया गया। लेकिन initially cost accounting financial accounting का ही पार्ट था। याद रखना है दोस्तों आपको, initially cost accounting financial accounting का ही पार्ट था, लेकिन आज cost accounting is a separate branch of accounting, एक सेपरेट ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग है कॉस्ट अकाउंटिंग, लेकिन पहले फाइनेंशियल अकाउंटिंग का ही एक पार्ट था। तो इसका उत्तर हो जाएगा लागत लेखांकन वित्तीय लेखांकन का भाग होता है। अगला है question number six, the head office of the institute of ICWAI is situated in. Hindi में आईसीडब्ल्यूएआई संस्थान का मुख्य कार्यालय कहां स्थित है? तो आप पूछेंगे कि आईसीडब्ल्यूएआई का फुल फॉर्म क्या है, तो आईसीडब्ल्यूएआई का फुल फॉर्म होता है the institute of cost and works accountant of India. क्या होता है? The institute of cost and works accountant of India, और इसको आज हम लोग आईसीएमएआई के नाम से भी जानते हैं, the institute of cost and management accountants of India. जैसे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के लिए आईसीएआई होता है, कंपनी सेक्रेटरीज के लिए आईसीएसआई होता है, वैसे ही सीएमएज यानी कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स के लिए आईसीएमएआई होता है या फिर आईसीडब्ल्यूएआई होता है। <clears throat> अब ये जो नाम है आईसीडब्ल्यूआई और आईसीएमएआई, इस पे लेके काफी समय से डिस्प्यूट चल रहा है, लेकिन वो हमारे टॉपिक का डिस्कशन का टॉपिक नहीं है, लेकिन फिर भी आप जान लीजिए कि आईसीडब्ल्यूआई और आईसीएमआई एक ही चीज है। और इसका जो हेड ऑफिस है वो कोलकाता में है। कहाँ है? कोलकाता में है। याद रखिएगा हमेशा आईसीडब्ल्यूआई यानी the Institute of Cost and Works Accountant of India का जो हेड ऑफिस है वो कोलकाता में है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है question number seven, when the ICWI Act was passed in, यानी भारत में आईसीडब्ल्यूएआई अधिनियम कब पारित हुआ था? तो इंडिया में आईसीडब्ल्यूएआई यानी the Institute of Cost and Works Accountants of India Act pass हुआ था 1959 में, यानी उन्नीस सौ उनसठ में यह कानून बना था जिसमें हमारे देश में एक बॉडी बनाई गई थी जिसका नाम था the Institute of Cost and Works Accountant of India, और यही बॉडी हमारे देश में सीएमएस को बनाती है, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स को बनाती है। चलिए, तो याद रखिएगा आईसीडब्ल्यूएआई का ऑफिस कोलकाता में है और इसकी स्थापना 1959 में एक एक्ट पास करके की गई थी। ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि आईसीडब्ल्यूएआई किस प्रकार की बॉडी है, तो एक स्टेट्यूटरी बॉडी है। कैसी बॉडी है? एक स्टेट्यूटरी बॉडी है। अब आप पूछेंगे कि स्टेट्यूटरी बॉडी किसे कहते हैं, तो ऐसी बॉडी जो किसी स्पेशल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से बनाई गई हो, जो संसद के किसी विशेष अधिनियम से बनाई जाती है, उस बॉडी को हम स्टेट्यूटरी कॉर्पोरेशन कहते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। Question number eight, ascertainment of cost with the help of actual expenses incurred is termed as, यानी किए गए वास्तविक व्यय की सहायता से लागत का पता लगाना, इसको हम क्या कहते हैं? मतलब हमने एक्चुअली कुछ एक्सपेंस किया, अब उस एक्सपेंसेस को जोड़ेंगे हम और उससे हम कॉस्ट डिटरमाइन करेंगे। यानी हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, एक्चुअल एक्सपेंसेस को जोड़ के कॉस्ट को असर्टेन कर रहे हैं। अब इसमें इस, इस प्रकार की कॉस्टिंग को हम क्या कहते हैं, तो इसको हम कहते हैं हिस्टोरिकल कॉस्टिंग। हिस्टोरिकल कॉस्टिंग में हम एक्चुअल एक्सपेंसेस को जोड़ते हैं और उसकी मदद से अपने बिजनेस का कॉस्ट डिटरमाइन करते हैं। चलिए, तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? A, that is historical costing, ऐतिहासिक लागत। अगला है question number nine, in oil industry which method of costing is used, यानी ऑयल इंडस्ट्री में कौन सा मेथड ऑफ कॉस्टिंग यूज होता है? जो बच्चे सारथी के होंगे वो समझ पा रहे होंगे। मैंने आपको बार-बार बताया था कि जो डिफरेंट मेथड्स ऑफ कॉस्टिंग है वहां से क्वेश्चंस आते हैं, इसीलिए एक सेपरेट वीडियो भी बना के सारथी वाले बच्चों के लिए अपलोड की जा चुकी है। उस वीडियो में आपको बताया गया है कि डिफरेंट मेथड्स ऑफ कॉस्टिंग क्या होते हैं और कौन सा बिजनेस, कौन सी टाइप ऑफ इंडस्ट्री कौन से कॉस्टिंग सिस्टम को यूज करती है। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए, तो ऑयल इंडस्ट्री में जो मेथड ऑफ कॉस्टिंग यूज होता है उसका नाम है प्रोसेस कॉस्टिंग। क्या है? प्रोसेस कॉस्टिंग। हिंदी में तेल उद्योग में लागत निर्धारण की किस पद्धति का उपयोग किया जाता है, तो तेल निर्धारण में लागत को निर्धारित करने का जो पद्धति यूज किया जाता है उसका नाम है प्रक्रिया की लागत, यानी प्रोसेस कॉस्टिंग। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। कॉस्ट अकाउंटिंग इज, लागत लेखांकन है। लागत लेखांकन क्या है? कला है, विज्ञान है, कला और विज्ञान दोनों है। तो बताइए कॉस्ट अकाउंटिंग क्या है? कॉस्ट अकाउंटिंग आर्ट है, साइंस है, या फिर आर्ट और साइंस दोनों ही है? तो कॉस्ट अकाउंटिंग आर्ट भी है, साइंस भी है। आपने, आपको हमने बार बार बताया कि कॉमर्स में जितनी भी चीजें आती हैं, मोस्ट ऑफ द चीजें आर्ट भी होती हैं, साइंस भी होती हैं, क्योंकि commerce is a combination of art and science. बड़ा ही यूनिक सब्जेक्ट है कॉमर्स, बड़ा ही यूनिक फील्ड है स्टडी का कॉमर्स, क्योंकि इसमें हम दोनों चीजों का मिक्सचर पढ़ रहे हैं, एक मसाला बन रहा है हमारे लिए आर्ट और साइंस को मिला के, ठीक है। तो जो भी चीजें आपसे कॉमर्स में पूछी जाती है उसमें से मैक्सिमम चीजें आर्ट और साइंस दोनों में आती हैं, ठीक है। तो कॉस्ट अकाउंटिंग क्या है? कॉस्ट, कॉस्ट अकाउंटिंग आर्ट भी है, साइंस भी है, यानी लागत लेखांकन, कला भी है और विज्ञान भी है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। Which method of costing is used in hospitals? क्या बात है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा मेथड कॉस्टिंग का हॉस्पिटल्स के द्वारा यूज किया जाता है। तो दोस्तों हमेशा याद रखना, जितनी भी सर्विस इंडस्ट्रीज होती हैं, चाहे हॉस्पिटल इंडस्ट्री हो, ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री हो, वाटर सप्लाई इंडस्ट्री हो, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई इंडस्ट्री हो, कोई भी इंडस्ट्री हो जो सर्विस प्रोवाइड करती है, उन सारी इंडस्ट्रीज में ऑपरेटिंग कॉस्टिंग का यूज किया जाता है। किसका यूज किया जाता है? ऑपरेटिंग कॉस्टिंग का, हिंदी में परिचालन लागत का। यानी जितनी भी सेवाएं प्रदान करने वाले उद्योग हैं, चाहे वो पानी की, पानी की सप्लाई यानी पानी की आपूर्ति का सेवा प्रदान करे, वो बिजली की आपूर्ति का सेवा प्रदान करे, वो यातायात की सेवा प्रदान करे, कोई भी सेवा अगर कोई इंडस्ट्री प्रदान कर रही है, कोई उद्योग प्रदान कर रहा है, तो वो इंडस्ट्री, वो उद्योग अपने बिजनेस में ऑपरेटिंग कॉस्टिंग का यूज करता है। याद रखिएगा हमेशा ऑपरेटिंग कॉस्टिंग हमेशा सर्विस इंडस्ट्री के द्वारा यूज की जाती है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। टेलीफोन एक्सपेंसेस यानी टेलीफोन व्यय क्या है? फिक्स है, वेरिएबल है या सेमी वेरिएबल है? तो टेलीफोन एक्सपेंस एक वेरिएबल एक्सपेंस होता है। क्यों वेरिएबल होता है? क्योंकि टेलीफोन एक्सपेंस का, टेलीफोन एक्सपेंस जो होता है वो फिक्स नहीं होता है। आप जिस प्रकार से नीड होगी आपके, जिस प्रकार से आपको, आपको जरूरत होगी, उस प्रकार से आप टेलीफोन कम्युनिकेशन करेंगे। जैसे आप मान लीजिए आपकी कोई इंडस्ट्री है तो वहां पे आप बातचीत कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आप एक महीने में बस सौ मिनट ही बातचीत करेंगे। अगर आपको जरूरत पड़ती है तो आप डेढ़ सौ मिनट भी बात कर सकते हैं। यानी यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी है कॉस्ट में, कॉस्ट ज्यादा भी हो सकता है, कॉस्ट कम भी हो सकता है, लेकिन कॉस्ट बढ़ेगा according to the level of production. Telephone expense बढ़ता है अगर प्रोडक्शन बढ़ता है तो, लेकिन आप तो कहेंगे कि टेलीफोन अलग चीज है, प्रोडक्शन अलग चीज है, इसमें रिलेशन कहाँ है? रिलेशन है। उसके लिए आप अगर आप हिस्ट्री में थोड़ा सा जाएंगे, थोड़ा सा इतिहास में जाएंगे, तो आपको पता चलेगा कि पहले हमारे बिजनेस में ईमेल्स नहीं हुआ करते थे। तो कोई भी ऑर्डर लेना है, कोई भी रॉ मटेरियल को लाना है अपने बिजनेस में, तो जितनी बार रॉ मटेरियल आता था, जितनी बार ऑर्डर्स आते थे, उतनी बार आपको फोन पे बात करना होता था। और जितनी बार आप ज्यादा फोन पे बात करेंगे, इसका मतलब क्या है कि आपको ज्यादा ऑर्डर्स मिल रहे हैं। जब ज्यादा ऑर्डर्स मिल रहे हैं तो आपके ज्यादा प्रोडक्शन भी होगा, समझ रहे हैं? तो ये वेरिएबल एक्सपेंस क्यों है? क्योंकि telephone expense is directly related with your production. The more production you will do, the more telephone expense you will have to incur. ठीक है, चलिए, और टेलीफोन एक्सपेंस क्या है? टेलीफोन एक्सपेंस एक वेरिएबल एक्सपेंस है, यानी टेलीफोन व्यय एक चर व्यय है। अगला क्वेश्चन नंबर 13, 20 क्वेश्चन हैं टोटल, चलिए देख लेते हैं, 15 पूरे देख लेते हैं। 13 क्वेश्चन क्या है? Which of the following is not a factory overhead? इसमें से कौन सा फैक्ट्री ओवरहेड नहीं है? तो salary is not a factory overhead, क्योंकि फैक्ट्री में एम्प्लॉइज को, आपके मजदूरों को वेजेस दिए जाते हैं, क्योंकि फैक्ट्री में काम करता है लेबर जो फिजिकल मेहनत करता है, बाकी आपकी ऑफिस में काम करता है आपका एम्प्लॉय जिसको आप बदले में सैलरी देते हैं। तो salary is not a factory overhead. अगला है question number 14, the best example of variable cost is, यानी वेरिएबल कॉस्ट का सबसे बढ़िया, सबसे बेहतरीन एग्जांपल क्या है? हिंदी में परिवर्तनीय लागत का सर्वोत्तम उदाहरण क्या है? तो परिवर्तनीय लागत का जो सर्वोत्तम उदाहरण है वो है मटेरियल कॉस्ट। जो मटेरियल कॉस्ट होता है, यानी जो सामग्री व्यय होता है, जो सामग्री लागत होता है, वही आपके इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है वेरिएबल कॉस्ट का। चलिए, तो एग्जांपल याद रखिएगा, best example of variable cost is material cost. याद रखिएगा दोस्तों, best example of variable cost is material cost, यानी सामग्री लागत। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, वेरिएबल कॉस्ट। वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है, किस प्रकार से रिएक्ट करता है? तो हमने आपको बताया वेरिएबल कॉस्ट जो होता है वो अकॉर्डिंग टू प्रोडक्शन बढ़ता है। अगर आपका प्रोडक्शन कम है तो वेरिएबल कॉस्ट भी कम होगा, अगर आपका प्रोडक्शन ज्यादा है तो वेरिएबल कॉस्ट भी ज्यादा होगा। That means variable cost is directly related with your production level. The more you produce, the more will be your variable cost, the more will be your variable expenses, because there is direct nexus, direct nexus between your variable cost and your production. Production बढ़ेगा तो वेरिएबल कॉस्ट भी बढ़ेगा, प्रोडक्शन घटेगा तो वेरिएबल कॉस्ट भी घटेगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं, इसमें ऑप्शन देख लेते हैं। तो variable cost fluctuates with the fluctuation in volume of production, यानी अगर वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शन में फ्लक्चुएशन होगा तो आपके वेरिएबल कॉस्ट में भी फ्लक्चुएशन होगा। याद रखिएगा दोस्तों, अगर वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शन में फ्लक्चुएशन होगा तो आपके वेरिएबल कॉस्ट में भी फ्लक्चुएशन होगा। चलिए हिंदी में परिवर्तनीय लागत उत्पादन की मात्रा में उतार चढ़ाव के साथ उतार चढ़ाव रहता है, यानी परिवर्तनीय लागत में अगर आपकी लागत की मात्रा में उतार चढ़ाव होगा तो आपके प्रोडक्शन के, आपके प्रोडक्शन की मात्रा में अगर उतार चढ़ाव होगा, आपके उत्पादन की मात्रा में अगर उतार चढ़ाव होगा तो आपके लागत की मात्रा में भी उतार चढ़ाव होगा। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16, all the variable expenses are, यानी सभी परिवर्तनीय लागत क्या होते हैं, सभी परिवर्तनीय व्यय क्या होते हैं? तो जितने भी वेरिएबल एक्सपेंसेस होते हैं वो डायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं। अच्छा, इनको डायरेक्ट एक्सपेंस क्यों कहा गया है? क्योंकि हमने अभी एक लाइन कहा आपसे कि there is a direct nexus, there is a direct relation between production and your cost. अगर वेरिएबल कॉस्ट में, वेरिएबल एक्सपेंस में डायरेक्ट रिलेशन है तो इसीलिए हम इसको डायरेक्ट कॉस्ट कहते हैं या फिर डायरेक्ट एक्सपेंस कहते हैं। चलिए, तो ऑल द वेरिएबल एक्सपेंसेस या डायरेक्ट एक्सपेंसेस, यानी सभी परिवर्तनीय व्यय प्रत्यक्ष खर्च होते हैं। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 का, loss of material due to fire is treated as, यानी आग के कारण होने वाली सामग्री की हानि को इस प्रकार माना जाता है। यानी अगर आग के कारण कोई हानि हो जा रही है, लॉस हो जा रहा है, आपके फैक्ट्री में आग लग जा रही है, उसकी वजह से आपके मटेरियल का लॉस हो जा रहा है, लॉस हो जा रहा है, तो उसको हम क्या कहेंगे? अच्छा, आग तो रोज रोज लगती नहीं है, आग लगना कोई नॉर्मल बात तो है नहीं, तो इसलिए हम इसको एबनॉर्मल लॉस कहते हैं या फिर एबनॉर्मल कॉस्ट कहते हैं। याद रखिएगा कि loss of material due to fire या फिर loss of material due to any force majeure condition. आपके यहाँ भूकंप आ गया, आपके यहाँ आग लग गई, आपके यहाँ बाढ़ आ गया, आपके यहाँ कुछ भी हो गया, ऐसा ऐसा कुछ भी हो गया जो नेचुरल कैलामिटी की वजह से हो रहा है, जो किसी प्राकृतिक आपदा की वजह से हो रहा है, तो वो एज अ एबनॉर्मल कॉस्ट या फिर as a abnormal loss treat किया जाएगा। याद रखिएगा दोस्तों। चलिए अगला है क्वेश्चन नंबर 18, increase in total variable cost is, यानी कुल परिवर्तनीय लागत में वृद्धि होती है तो क्या होता है? If there is increase in total variable cost then definitely there will be increase in production, क्योंकि हमने आपको बताया कि अगर वेरिएबल कॉस्ट बढ़ेगा तो प्रोडक्शन भी बढ़ेगा, और अगर वेरिएबल कॉस्ट घटेगा तो प्रोडक्शन भी एट द सेम टाइम घटेगा। चलिए, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? C, that is increase in production. If there is increase in variable cost then there will be increase in production. चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की। An example of variable cost is, यानी वेरिएबल कॉस्ट का एग्जांपल क्या है? तो रॉ मटेरियल सबसे बेस्ट एग्जांपल है। अभी हमने आपको बताया भी कि रॉ मटेरियल जैसे जैसे आपको प्रोडक्शन अपना बढ़ाना होगा, जैसे जैसे आपको अपने बिजनेस में ज्यादा प्रोडक्शन करना होगा, वैसे वैसे आपके बिजनेस में मटेरियल्स के रिक्वायरमेंट्स भी बढ़ेंगे। इसीलिए जो आपका मटेरियल होता है, डायरेक्ट मटेरियल, रॉ मटेरियल, वो वेरिएबल कॉस्ट का बेस्ट एग्जांपल माना जाता है, क्योंकि ज्यादा प्रोडक्शन करेंगे तो आपको ज्यादा मटेरियल की आवश्यकता पड़ेगी, और ज्यादा जब मटेरियल की आवश्यकता पड़ेगी तो वो वेरिएबल कॉस्ट आपका बढ़ जाएगा।
हिंदी में परिवर्तनीय लागत प्रत्यक्ष सामग्री, अ, प्र-, परिवर्तनीय लागत का सबसे अच्छा उदाहरण है। Last question of the day, question number 20, fix cost per unit increases when. Fix cost per unit increase होता है, कब इंक्रीज होता है? When sales of production decreases, यानी जब प्रोडक्शन का सेल्स, जो भी हमने सामान बनाया है उसका सेल्स कम हो रहा है तो फिक्स कॉस्ट बढ़ता है। याद रखिएगा, जब भी आपके प्रोडक्ट्स का सेल्स कम हो रहा है तो आपका फिक्स कॉस्ट बढ़ता है। Whenever there is decrease in sales of production, in sales production, then definitely there will be increase in your fixed cost per unit. ठीक है, चलिए। अच्छा, सेल्स ऑफ प्रोडक्शन दिया है, सेल्स ऑफ प्रोडक्शन नहीं होना चाहिए यहाँ पे। अच्छा, सेल्स ऑफ प्रोडक्शन भी ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम प्रोडक्शन में सेल्स की बात करेंगे क्यों, बस प्रोडक्शन ही लिखिए यहाँ पे, ठीक है, प्रोडक्शन ही सही है। तो अगर fix cost per unit increase हो रहा है तो क्यों इंक्रीज होगा? क्योंकि प्रोडक्शन डिक्रीज हो रहा है। अच्छा, ध्यान दीजिएगा, ऐसा हो क्यों रहा है? फिक्स कॉस्ट हमेशा फिक्स रहता है, चाहे आप एक सामान बनाएं या फिर 1 लाख सामान बनाएं, इट डज नॉट मैटर। अगर आप 1 लाख सामान बनाते हैं तो उसी कॉस्ट में, मतलब उसी फिक्स कॉस्ट में आपको कोई एडिशनल खर्चा नहीं करना पड़ता है, आप बना लेते हैं। लेकिन अगर आप एक सामान बनाते हैं तो भी आपको उतना ही फिक्स कॉस्ट देना पड़ता है। जैसे मान लीजिए आपका एक फैक्ट्री है जो आपने रेंट पे ले रखा है, और रेंट क्या होता है? Rent is a fix cost. तो आपकी जो फैक्ट्री है उसका आपको रेंट हर महीने 1 लाख का देना है, लेकिन आप सामान हर महीने बस 10,000 का बनाते हैं। इस केस में क्या होगा, आपको बढ़िया वाला लॉस होगा। क्यों लॉस हो रहा है? क्योंकि आपका जो फैक्ट्री है उसकी कैपेसिटी है कई लाख प्रोडक्शन करने की, और आप कर भी सकते हैं। अब उसका रेंट दे रहे हैं 1 लाख, लेकिन आप सामान बना रहे हैं 10,000 का, दैट्स योर फॉल्ट। लेकिन अगर आप ज्यादा सामान बनाएंगे, अगर आप 50 लाख, 1 करोड़, 10 करोड़ का सामान बनाएंगे, तो फिर आप ध्यान देंगे कि आपका फिक्स कॉस्ट डिक्रीज हो जाएगा। क्योंकि फिक्स कॉस्ट निकालते कैसे हैं? Fix cost equals to total production, ठीक है, divided by total fix cost. तो पर यूनिट फिक्स कॉस्ट निकल जाएगा। Sorry, per unit fix cost कैसे निकालते हैं? तो पर यूनिट फिक्स कॉस्ट निकालने का तरीका होता है total production divided by total fix cost. मतलब आपने 10 करोड़ सामान बनाया और आपने 5 लाख का फिक्स कॉस्ट पे किया, तो 10 करोड़ डिवाइडेड बाई 5 लाख, इससे आपका फिक्स कॉस्ट निकल जाएगा। जितना ज्यादा न्यूमरेटर होगा, आपने मैथ्स पढ़ा होगा, जितना ज्यादा न्यूमरेटर होगा उतना ही कम आपका वैल्यू आएगा। मतलब न्यूमरेटर अगर बड़ा है, डिनोमिनेटर अगर छोटा है, तो न्यूमरेटर के बढ़ने के साथ साथ आपका जो वैल्यू आएगा डिवाइड करने के बाद वो वैल्यू घटता जाएगा। जैसे अगर 10 करोड़ प्रोडक्शन बना रहे हैं आप 5 लाख के फिक्स कॉस्ट पे, तो वैल्यू थोड़ा सा ज्यादा आएगा। लेकिन अगर आप 50 करोड़ प्रोडक्शन कर रहे हैं केवल 5 लाख के ही फिक्स कॉस्ट पे, तो वैल्यू ऑटोमेटिकली कम आएगा। आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं, बड़ा इजी कैलकुलेशन है।
दैट्स इट, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आप कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं, सेमेस्टर की सारी समस्याओं का एक बेस्ट सॉल्यूशन चाहते हैं, तो आपके लिए तैयार किया जा चुका है आपका सारथी, और बाकी आपके बहुत सारे दोस्तों ने ज्वाइन भी कर लिया है। अगर आप भी सच में सेमेस्टर में टॉप करना चाहते हैं, इतिहास बनाना चाहते हैं, तो जाइए डाउनलोड करिए हमारे Target Gurukul Mobile App को, वहां से ज्वाइन करिए सारथी को और देखिए कैसे आपके रिजल्ट में एक जबरदस्त बदलाव हम लेके आते हैं। वहां पे जो भी कंटेंट्स अपलोड है वो सबसे बेस्ट कंटेंट आपको मार्केट में मिल रहा है, उससे 100% पॉसिबिलिटी है क्वेश्चंस बनने की, और आज तक बना भी है, ये इसके प्रूफ आप सभी लोग हैं। दैट्स ऑल दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में पूरी ऊर्जा के साथ। तब तक पढ़ते रहिए पूरी शिद्दत के साथ, क्योंकि एग्जाम है आपका 15 दिसंबर से।